Students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन भी ज़रूर दबा देना ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलते रहें। आज के वीडियो में हम जो इंट्रोडक्शन राजस्थान का कर रहे थे उसकी ये Class 4 है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आज हम बात करेंगे उसके आगे के टॉपिक के बारे में। बात करते हैं border districts of Rajasthan. Rajasthan की कौन कौन सी बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स हैं? पंजाब है पहली स्टेट डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान कौन सी है? श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ दो आती हैं इसमें। डिस्ट्रिक्ट नेबरहुड स्टेट की कौन सी है? फाजिलका, जो कि बनी थी जब स्प्लिटिंग हो गई थी फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट की, और दूसरी है मुक्तसर। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है हरियाणा, मुक्तसर भी बोलते हैं आई थिंक इसको। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं हरियाणा पे। हरियाणा का जो स्टेट डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान है उसमें हनुमानगढ़ सात आ जाएंगी, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर, भरतपुर। और डिस्ट्रिक्ट ऑफ नेबरहुड स्टेट आ जाएंगी सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी और मनेंद्रगढ़ एंड रेवाड़ी, मेवात ना बोलते हैं इसको। सेवन ही इसकी डिस्ट्रिक्ट्स आएंगी नेबरहुड स्टेट की। उसके बाद में आ जाता है यूपी, उत्तर प्रदेश। उसके अंदर जो स्टेट डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ राजस्थान है वो है भरतपुर, धौलपुर, और डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ नेबरहुड स्टेट है मथुरा एंड आगरा। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट है मध्य प्रदेश। सो, इसमें टेन आ जाएंगी डिस्ट्रिक्ट्स जो कि हैं धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, कोटा, बरन, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा। उसके बाद जो नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट्स आएंगी वो हैं मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, आगरा, मालवा एंड then Ratlam and उसके बाद है मंदरौर, पता नहीं क्या है ये, मंदसौर है ये I think, Mandsaur, Neemuch and Jhabau, Jhabua. Okay, तो ये टेन आ जाएंगी। थोड़ा प्रोनाउंसिएशन डिफ़िकल्ट है तो बार बार करने से ही आएगा। उसके बाद गुजरात की बात करते हैं। गुजरात के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट्स राजस्थान की यहाँ पे बता रहे हैं वो है बाड़मेर, जालौर, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा। देन नेबरिंग जो स्टेट्स हैं वो हैं, नेबरिंग जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो हैं कच्छ, भुज और है बनासकांठा, पालनपुर एंड उसके बाद है सबरकंथा, हिम्मतनगर, अरावली, मदो मोदासा एंड माही सागर, लोनावला एंड दाहोद। तो ये जहाँ स्टार लगा हुआ है ना जिनके ऊपर ये न्यूली फॉर्म्ड है, उसके बाद नोट आ जाएगा, उसके बारे में बात करते हैं। फाजिलका और मुक्तसर जो है ये डिस्ट्रिक्ट्स पंजाब की हैं जो बॉर्डर शेयर करती हैं राजस्थान के साथ में। एंड कॉन्स्टिट्यूशन जो है फाजिलका डिस्ट्रिक्ट का वो हुआ था जब फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट का डिवीज़न हो गया था 27 जुलाई 2011 में। नेक्स्ट आ जाएगा जो गुड़गांव है, नेम न्यू नेम इसका है गुरुग्राम, नो लॉन्गर शेयर, ये बॉर्डर शेयर नहीं करता है राजस्थान के साथ। After formation of Mewat, Nuh जो है मेवात डिस्ट्रिक्ट बनने के बाद में ये राजस्थान के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है और ये डिस्ट्रिक्ट बनी इन हरियाणा ऑन फोर्थ अप्रैल 2005। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा, तो नेक्स्ट है हमारे पास में Agar Malwa district was formed after division of Shajapur district of Madhya Pradesh on sixteen August 2013। फिर है यहाँ पे for new Agar Malwa district in is neighbourhood district है राजस्थान की, वाइल जो शाहजहाँपुर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर है वो uh, राजस्थान को अब नहीं टच करता है। एंड उसके बाद में है अरावली एंड माही सागर डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं गुजरात स्टेट की, वो कॉन्स्टिट्यूट हुई थी फिफ्टींथ अगस्त 2013 को, जो शेयर करती हैं borders with state of Rajasthan के साथ। कुछ चेंजेस हुए हैं जो हमने अभी पढ़ा ना कि कौन से डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो किन किन जगहों की है और कौन सी नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनके अंदर भी काफ़ी चेंजेस हैं कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट अब बॉर्डर को, राजस्थान के बॉर्डर को टच कर रही है और कौन सी नहीं टच कर रही है। उसके बाद में बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं राजस्थान की और उनके फाउंडर कौन हैं, मतलब कौन सी सिटी को किसने बनाया है। तो सबसे पहले जयपुर के फाउंडर थे महाराजा सवाई जयसिंह टू, ईयर 1727 में उन्होंने जयपुर को फाउंड किया था। नेक्स्ट सिटी है जोधपुर, जिसके फाउंडर थे राव जोधा, ईयर 1459 में ये फाउंड हुई। बीकानेर के थे राव बीका जो कि 1488 में फाउंड हुई। उदयपुर के थे महाराणा उदय सिंह, ईयर 1568। किशनगढ़ के थे किंग किशन सिंह राठौर, ईयर 1611। अजमेर के थे किंग अजय राज चौहान, ईयर 1113। उसके बाद में आ जाएगा बाड़मेर। बाड़मेर के थे भरत देव चौहान, ईयर 1246। उसके बाद सिरोही जिसके थे किंग शासमल चौहान, ईयर 1425। उसके बाद है राजसमंद, उसके फाउंडर थे महाराणा राज सिंह, ईयर 1660। जैसलमेर के फाउंडर थे रावल जैसल दियो भाटी, ईयर 1155। उसके बाद है करौली, करौली के फाउंडर थे किंग अर्जुन पाल यादव, ईयर 1348। उसके बाद श्री गंगानगर, महाराजा गंगा सिंह बीकानेर, ईयर 1620। भरतपुर king Badan Singh, year 1723। Alwar king Pratap Singh, year 1774। Jhalawar के थे झाला जलीम सिंह, ईयर 1817। एंड सीकर के थे राव शिव सिंह, ईयर 1721 टू 1748। उसके बाद में बात करते हैं, एक सेकेंड, या आई थिंक सो कि ये जो ईयर दे रखा है ये ईयर उनका है कि या तो उनका बर्थ कब हुआ था, ये मैं आपको आ, मतलब पता करके बता दूंगी कि एग्जैक्ट ये ईयर इस सिटी के फाउंड होने का है या फिर ये ईयर जो ये फाउंडर्स हैं इनके जन्म का है। ठीक है, ये मैं आपको कंफर्म करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दूंगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है इम्पॉर्टेंट इंटर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर्स हैं जो फॉर्म्ड हुए थे रिवर्स के द्वारा राजस्थान में। तो रिवर है साबी, उससे डिस्ट्रिक्ट्स जो थी वो बनी जयपुर, अलवर। सो गंभीर से जो रिवर थी उससे जो इंटर डिस्ट्रिक्ट्स बने थे वो थे सवाई माधोपुर, करौली। मोरल रिवर से बने Dausa and Sawai Madhopur inter district border. उसके बाद वापस मोरल है उससे दौसा जयपुर भी बना, जो इंटर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर है वो बना। बांधी से बना Jodhpur Pali inter district border, Jawai से बना Pali Sirohi inter district border, Khari से बना था Ajmer Bhilwara inter district border. Next है बनस, बनस से बना Ajmer Bhilwara inter district border, Banas से Ajmer Tonk inter district border भी बना। उसके बाद माशी, माशी से अजमेर टोंक इंटर डिस्ट्रिक्ट, खारी से भी Ajmer Tonk inter district and Banas से Tonk Sawai Madhopur inter district border भी बना। नेक्स्ट है चंबल, चंबल रिवर से बना Kota Sawai Madhopur inter district border, Chambal से Kota Bundi inter district border भी बना। माही से Dungarpur Banswara, Banswara Pratapgarh inter district border बना। सोम रिवर से उदयपुर और डूंगरपुर जो इंटर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर बना। अब ये जो एट डिस्ट्रिक्ट्स हैं राजस्थान की, does not share boundary. Eight districts हैं राजस्थान की जो कि बाउंड्री शेयर नहीं करती हैं किसी भी कंट्री या स्टेट के साथ में। हेंस जो ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनको इनर डिस्ट्रिक्ट्स भी कहा जाता है। ये एट डिस्ट्रिक्ट्स कौन सी हैं जो किसी भी कंट्री या स्टेट के साथ में बॉर्डर शेयर नहीं करती हैं, अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करती हैं, वो हैं पाली, राजसमंद, जोधपुर, ना, नागौर, दौसा, डोसा या डोसा इसको बोलते हैं, अजमेर, टोंक, बूंदी। ये आठ डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि अपने कंट्री मतलब अपने बाउंड्री को किसी कंट्री या स्टेट के साथ शेयर नहीं करती हैं। उसके बाद बात करते हैं पाली जो है वो बाउंडेड है एट डिस्ट्रिक्ट्स द्वारा which is highest in Rajasthan. ये जो एट डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनके द्वारा पाली बाउंडेड है वो है जोधपुर, नागौर, अजमेर, राजसमंद, उदयपुर, सिरोही, जालोर, बाड़मेर। फाइव बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं राजस्थान की इन टर्म्स ऑफ एरिया की बात करें तो वो है जैसलमेर। जैसलमेर का एरिया है thirty eight thousand four hundred one square kilometres. फिर है बाड़मेर, फिर आ जाएगा बीकानेर, फिर जोधपुर, नागौर रिस्पेक्टिवली। तो ये फाइव इन्होंने बताई हैं जो कि बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स हैं राजस्थान के अंदर, सबसे बड़ा एरिया है इनका। सबसे पहले है जैसलमेर सबसे बड़ा है, उसके बाद बाड़मेर, उसके बाद बीकानेर, फिर जोधपुर, फिर नागौर। स्मॉल डिस्ट्रिक्ट जो है वो है धौलपुर, उसका एरिया है three thousand thirty four square kilometres. Shape जो है राजस्थान की वो रोम्बस के शेप को रिसेंबल करती है, रोम्बस के शेप जैसी ही शेप राजस्थान की है। सो, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल नोटिफिकेशन दबाना ना भूलिएगा। एंड जो हमारा जो एक इसमें कंफ्यूजन थी कि एक जो सिटी है, सिटी के फाउंडर के आगे ईयर दिया हुआ है, वो सिटी के फाउंड होने का ईयर है या फाउंडर के बर्थ का ईयर है, वो मैं आपको फाइंड करके जितना जल्दी हो सके कमेंट बॉक्स में बताऊंगी, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दूंगी।